कि पहाडों से एक आवाज आई थी ये कहानी दादी ने सुनाई थी एक परी रहती थी बादलों में एक लड़का गिना जाता था पागलों में कहता था बादलों से कोई आने वाला है जमीन पर उतर कर मेरी सांसों में समाने वाला है उसे बिना देखे इजहार करता हूं कहता मैं उसे खुछ से भी ज़ादा प्यार करता हूँ इतना सब सुनकर परी ने जमीन पर आने की ठानी मा ने रोका बाबा ने समझाया पर किसी की एक न मानी रात का वक्त चारो तरफ अंधेरा था रोशनी के नाम पर बस चांद का बसेरा अब चांद से याद आया है कि चांद की रोशनी भी तो फीकी पड़ जाएगी जब वो उतर कर मेरी छट पर आएगी तो कहानी ने नया मोड लिया परी ने प्यार की खातित खाबों से रिष्टा तोड लिया कहीं मैं सपना तो नहीं देख रहा ही मेरे सामने कौन खड़ा है कुछ बोलता क्यों नहीं इस तरह चुप्पी सादे क्यों मोन ख़़ा है पर उसने कहा कि मा बाबा घर बार सब छोड दिया मैंने बहुत खाब सजाये थे काफी उंचा उड़ना था सब तोड़ दिया मैं आज से मेरे किस्मत के ताले की चा भी तुम हो बेचैन सी मेरी धड़कन की बेता भी तुम हो मेरा सुक दुख हसना रोना सब तुम पर निर्भर करता है उसके बाद दुनिया बदली वक्त बदला बदला ये संसार सार प्यार की कसमेवादे जूटे निकले जूटा निकला प्यार सार अब महब बस से नहीं से गालियों से पुकारता है गालियों से बस नहीं चलता तो कभी हातों से मारता है दर्द में कराती रोती बिलकती किसे पुकारती वो, अफसोस होता फैसले पर अपने जब भी शीशे में खुद को निहारती वो, उसकी कम्या निकालता है हर वक्त, कभी तो खुद को खोड़ दे, इतना ही गुस्सा भरा है तेरे अंदर, कभी तो खुद को चोड़ दे, मेरी ये नजम सुनकर मुहबबत से इंसाफ कर देना, गल्तियां इंसान से ही होती है तो तुम मुस्कुरा कर माफ कर देना